ई पैन यानी कि इलेक्ट्रॉनिक pan card, आखिर ये क्या चीज़ है और इसको हम कैसे बनवा सकते हैं? Pan card तो आप लोगों ने सुना होगा, आखिर ये E-PAN card क्या है? तो मैं आप लोगों को बता दूँ, जिस तरीके से हमारे pan card वैलिड है, उसी तरीके से pan card की सॉफ्ट कॉपी यानी कि E-PAN card एक अलग तरीके से बनाया जाता है और वो भी हमारा वैलिड है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि E-PAN card आप कैसे बना सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है, किस वेबसाइट पर आपको जाना है, संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। लेकिन इससे पहले मैं आपको E-PAN card के कुछ फायदे बता दूँ, जैसे कि E-PAN card जब आपको बहुत ही जल्दी ज़रूरत है वो pan card की, तो आप फिजिकल pan card की बजाय E-PAN card apply कर सकते हैं। E-PAN card मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिनों में आपको मिल जाता है सॉफ्ट कॉपी के रूप में। E pan card physical pan card की तरह ही आपका वैलिड कार्ड है। E-PAN card को बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे अपने मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप पर आसानी से बना सकते हैं। बस इसके लिए आपको चाहिए आपका आधार कार्ड। E-PAN card बनवाने में कोई भी आपको पैसा नहीं देना होता है, ये बिल्कुल मुफ्त और आसानी से बन जाता है। तो चलिए क्यों ना जल्दी से सीख लें कि आखिर ये E-PAN card कैसे बनाना है। इससे पहले नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel education and सरकारी डॉक्यूमेंट्स पर। इस चैनल पर हम आपके लिए एजुकेशन, शिक्षा और सरकारी डॉक्यूमेंट्स, जरूरी कागजातों से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारी लेकर आते हैं, चाहे कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो, कोई सर्टिफिकेट, गवर्नमेंट की स्कीम, बिजनेस आइडिया या फिर लोन आइडियाज। चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं E-PAN card के बारे में। Pan card यानी कि परमानेंट अकाउंट नंबर, जिसको हिंदी में स्थायी खाता संख्या भी कहा जाता है। आज के समय में जिस तरीके से आधार कार्ड आपके लिए जरूरी है, उसी तरीके से pan card भी बहुत जरूरी है। Pan card किसी भी बैंक में खाता खोलने, राशि निकलवाने या जमा करने या आयकर देने वालों की पहचान के लिए महत्वपूर्ण कार्य करता है। इसके लिए किसी भी वित्तीय दस्तावेजों या लेन देन के साथ pan card की जानकारी डालना अति आवश्यक है। जैसे कि अगर आप किसी भी बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं, वहां जरूरी है म्यूचुअल फंड, एलआईसी, किसी भी इंश्योरेंस स्कीम को आप लेते हैं या फिर कोई भी सामान ईएमआई पर लेते हैं, कार खरीदते हैं, बाइक खरीदते हैं, फ्लैट लेते हैं या फिर ज्वेलरी पाँच लाख से ऊपर लेते हैं, तो वहां पर भी pan card बहुत ही जरूरी है। Pan card एक अल्फान्यूमेरिक दस अंकों की संख्या होती है जो कि इनकम टैक्स विभाग द्वारा निर्धारित किया जाता है। Pan card को आप वैलिड आईडी प्रूफ यानी कि पहचान पत्र के तौर पर भारत में कहीं भी किसी भी जगह लगा सकते हैं।
ये E-PAN card आखिर क्या है? आईटी विभाग द्वारा जारी किया गया pan card नंबर 10 अंकों का विशिष्ट अल्फान्यूमेरिक नंबर होता है, जो कि आयकर विभाग आपको डिजिटल रूप में प्रोवाइड करता है। ई पैन वास्तव में आयकर विभाग द्वारा ही इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल प्रारूप में जारी किया जाता है। डिजिटल रूप से हस्ताक्षरित pan card होता है। तो अगर ये pan card आयकर विभाग ने जारी किया है, इसका मतलब ये हर जगह मान्य है। इलेक्ट्रॉनिक रूप से जारी और डिजिटल रूप से हस्ताक्षरित ई पैन आयकर विभाग के अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ बासठ में संशोधन के तहत वैध घोषित किया गया है। आई इनकम टैक्स के द्वारा जो E-PAN card आपको दिया जाता है आयकर विभाग द्वारा, वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अब जान लेते हैं कि अगर आप E-PAN card के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको किस तरीके से अप्लाई करना है। दोस्तों, सबसे पहले आपको income tax dot G O V dot in इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। इस वेबसाइट पर आप जब पहुंचेंगे तो यहाँ पर होम पेज पर आपको जाना है। अगर आप बाय चांस किसी और वो पेज पर हैं तो आपको ये ऑप्शंस अगर नहीं दिख रहे हैं तो आप इस होम पेज पर क्लिक करें। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्विक लिंक्स में बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंस्टेंट ई पैन। आपको इस ऑप्शन इंस्टेंट ई पैन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे कि ई पैन में आप यहाँ पर देखेंगे तो ई पैन फैसिलिटी है जिससे कि आपको इंस्टेंट पैन यानी कि रियल टाइम बेसिस पर अलॉटमेंट हो जाता है उन सभी लोगों के लिए जिनके पास वैलिड आधार नंबर है। यानी कि अगर आप ई पैन बनवाना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले जरूरी होगा आपके पास आधार नंबर होना चाहिए। ये पैन आपको पीडीएफ फॉर्मेट में इशू किया जाता है और साथ ही ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये बहुत ही इजी और पेपरलेस प्रोसेस है। इससे आपको e PAN with in ten minutes मिल जाता है और आपका वैल्यू इसकी सेम ही होती है जैसे कि आपके फिजिकल कार्ड की है। आपको बस करना होगा क्या काम, आधार कार्ड नंबर और आपका लिंक मोबाइल नंबर, ये आपको चाहिए आपका ई पैन बनाने के लिए। इसमें आप थोड़ा सा नीचे विजिट करेंगे तो आपके पास ये ऑप्शन होगा get new e PAN. New e PAN पाने के लिए आप यहाँ पे टिक करेंगे, get e new e PAN पर क्लिक करना होगा क्योंकि यहाँ पर ई के वाई सी होगी आपके आधार कार्ड की। जैसे ही आप get new e and e PAN पर क्लिक करेंगे, आपके पास चार ऑप्शंस में, चार प्रोसेस में आपका ई पैन बनता है। पहले में आपको अपना आधार नंबर डिटेल एंटर करनी होगी, सेकंड में आपके पास ओटीपी आएगा, उसको आपको वैलिडेशन करना होगा, फिर आपको अपनी आधार डिटेल वैलिड करनी होगी, फिर उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है और पैन डिटेल्स अपडेट कर देनी है।
गोट न्यू ई पैन में आपके पास आधार जो कि ई के वाई सी बेस्ड होना है, PAN card free of cost है। यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट्स का आधार नंबर भरना होगा। उसके बाद आपको कंफर्म करना होगा कि आपके पास पहले कोई pan card नंबर नहीं है, आपको कोई पैन नंबर अलॉट नहीं हुआ है, आपका एक्टिव मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है और साथ ही आपके आधार कार्ड पर आपकी complete date of birth D D M M Y Y की फॉर्मेट में मेंशन है। क्योंकि जब बहुत ही शुरुआत में आधार कार्ड बने थे उस टाइम पर सिर्फ बर्थ ईयर लिखा होता था। इसके साथ ही वह ई pan card वही लोग बना सकते हैं जो कि मेजर हैं, यानी कि 18 साल से ऊपर हैं। तो आप यहाँ पर यह भी कंफर्म कर रहे हैं कि आप जो pan card बनवा रहे हैं जिस भी दिन, उस दिन पर आप माइनर नहीं हैं, यानी कि आप 18 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। इसके बाद आपको इस कंटिन्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ वैलिडेशन के लिए इस तरीके का आपके पास टर्म्स एंड कंडीशन ओपन हो जाएंगी कि रिक्वेस्ट आपको करनी है ओटीपी की बाय एसएमएस, जो कि आपके आधार लिंक मोबाइल नंबर पर आएगा और जो कि यूआईडीएआई द्वारा आता है। ये सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर टिक करना है और उसके बाद आपको क्लिक कर देना है कंटिन्यू पर। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद जो आपको ओटीपी प्राप्त हुआ है उस ओटीपी को आप यहाँ पर इस बॉक्स में फिल कर देंगे, जो कि 6 अंकों का होगा। उसके बाद आप एग्री करेंगे कि आप अपनी आधार डिटेल्स को वैलिडेट करने के लिए एग्री हैं यूआईडीएआई के साथ। इसके बाद ई केवाईसी के लिए आप अपनी कंफर्मेशन दे के कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास आपके आधार ई केवाईसी का सारा का सारा डाटा आपके पास आ जाएगा, जैसे कि आपका फोटो, आपका आधार नंबर, आपका नाम, date of birth, gender, mobile number, email ID, address etcetera. Mobile number और ईमेल आईडी को आपको ओटीपी के द्वारा वैलिडेशन करना होगा। ओटीपी वेरिफिकेशन होने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, जब आप सारी डिटेल्स सबमिट कर देंगे, your request for e PAN has been submitted successfully. इसके बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर दिया जाएगा जो कि आपके पास यहाँ पर होगा इस बॉक्स की जगह पर। वो आपको अपने पास नोट करके रख लेना है, साथ ही वो आपको अपने मोबाइल और ईमेल आईडी पर भी भेज दिया जाएगा। गो टू लॉगिन से आप बाद में अपने ई पैन का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। स्टेटस कहाँ से आपको चेक करना होगा, दोबारा से आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट पर जाना है, होम पर जाना है, इंस्टेंट पैन पर जाना है और वहां पर जहां पर हमने गेट न्यू ई पैन पर क्लिक किया था उसके साइड में ही एक बॉक्स है चेक स्टेटस डाउनलोड पैन का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इससे आप अपनी ई पैन की रिक्वेस्ट का स्टेटस चेक कर सकते हैं, साथ ही अपने ई pan card को डाउनलोड भी कर सकते हैं।
यहाँ पर आपको दोबारा से आपका आधार नंबर फिल करना होगा और फिर आपको क्लिक करना होगा कंटिन्यू पर। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, आपको आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को जो कि छह अंकों का होगा, आपको यहाँ पर फिल करना होगा और उसके बाद आप कंटिन्यू पर सेलेक्ट करेंगे। कंटिन्यू पर सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख पाएँगे किस डेट पर आपने अपना सबमिट किया था ई पैन, किस डेट पर आपको मिला है। यहाँ पर आप व्यू पैन या फिर डाउनलोड ई पैन भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। व्यू या डाउनलोड दोनों ही ऑप्शन अवेलेबल हैं। आपके पास आपका pan card download हो जाएगा और आप अपना कैप्चा सबमिट करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, जब आप अपना pan card download करेंगे तो उसके लिए आपको एक password की जरूरत होगी और password होगा आपकी जन्मतिथि। जैसे कि अगर आपकी जन्मतिथि है 2 मई उन्नीस सौ छियानवे तो आप zero two zero five one nine nine six ये आप अपना पासवर्ड में डालेंगे और आपके पास e pan card उपलब्ध हो जाएगा। आप इसका प्रिंट भी निकलवा कर रख सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रही होगी और आपको इस वीडियो से पूरी हेल्प मिली होगी कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए ई पैन बनवाने के लिए। ई पैन फिजिकल पैन की तरह ही वैलिड है। pan card क्या होता है, किस वेबसाइट पर आप जाके अपना pan card कितनी आसानी से बना सकते हैं, साथ ही आप अपने e pan card को कैसे व्यू या डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोडेड ई पैन का आपका password क्या है। इस वीडियो में हमने सारी जानकारी आपके साथ साझा की है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे इसी तरीके की कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक धन्यवाद। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।